हम और आप दिगंबर जैनाचार्य विरचित JAIN VYAKRAN कातंत्र रूपमाला का अध्ययन कर रहे हैं और इस कातंत्र रूपमाला के अध्ययन में हम पूर्वार्ध भाग तीन व्यंजनांत प्रकरण का अभ्यास कर रहे हैं और इस व्यंजनांत पुल्लिंग प्रकरण में सिद्धो वर्ण समामनाया सूत्र के अनुसार हकारांत शब्द हमारा चल रहा है और उस हकारांत शब्द में आज हमारे बीच में शब्द है अनडवाहा। और उस अनडवाहा शब्द को समझने के लिए 334 नंबर का सूत्र जो हमारी मुख्य भूमिका में है, सामान्यतः शब्द के अंत में हकार होने के कारण सबसे पहले सूत्र की प्राप्ति है हमें हसस शांते जादी नाम डा। हसस शांते जादी नाम डा सूत्र के माध्यम से हा के स्थान पर डा आदेश करता है। उसकी हमें प्राप्ति होने पर अनडवाह धन सी, ये विभक्ति के आने पर, सी विभक्ति के आने पर हसस शांते जादी नाम डा सूत्र की प्राप्ति है और सूत्र की प्राप्ति होने पर अगला सूत्र हमारे बीच में आता है सौ नु, अर्थात सी विभक्ति के होने पर नु का आगम होता है। और नु का आगम कहाँ होता है? अंतिम स्वर के बाद। और अंतिम स्वर क्या है? अनड वाह में वाह में रहने वाला वाह, उस वाह में रहने वाला जो वाह है उसके सामने नू का आगम हो जाएगा और नू के आगम होने पर अनड वा ना हा और सा, ये पोजीशन हमारी है। अब सर्वप्रथम व्यंजनाच्य सूत्र के माध्यम से जो हम हम सी विभक्ति लेकर आए थे, उस सी विभक्ति का लोप हो जाएगा। और सी विभक्ति के लोप होने पर संयोगांतस्य लोपाः सूत्र से हा का लोप होने पर पहला प्रयोग सिद्ध होता है अनडवान। अब शेष विभक्तियों में तो नू का आगम होना नहीं है, केवल सी विभक्ति में ही नू का आगम होता है। शेष व्यंजन वाली विभक्तियों के आने पर, स्वर वाली विभक्तियों के आने पर व्यंजन मत्सरम परवर्णम नयत लगाते हुए हम जोड़ते चले जाएंगे तो शब्द बनेगा अनडवाहु, अनडवाहा, घोष बस रेप शोर विसर्जनिया। अब हम संबुद्धि में अनडवाह धन सी, संबुद्धि में शी विभक्ति आती है। अब सौ नु ये सूत्र लगना चाहिए, क्योंकि सूत्र कहता है अनडवाह इत्येतस्य नुरागमो भवति सौ परे। अनडवाह शब्द को नु का आगम होता है सी विभक्ति के होने पर, तो संबुद्धि संबंधी सी विभक्ति है तो यहाँ नु का आगम होना चाहिए। परंतु अगला सूत्र हमारे बीच में आता है संबुद्धा भुव्योर ह्रस्वा। अब सौ नु सूत्र से नु का आगम तो हुआ है, क्योंकि सी के होने पर नु का आगम होता है, और यहाँ पर सी विभक्ति है इसलिए नु का आगम हो गया। नु का आगम कहाँ होगा? वा के में रहने वाले आ के पश्चात अनड वा ना हा सी। अब ये सूत्र कहता है संबुद्धा भुवयोर ह्रस्वाहा। संबुद्धि में चतुर शब्द के लिए और अनढू शब्द के लिए ह्रस्व आदेश होता है। अर्थात वा में रहने वाला जो आ है उसको ह्रस्व हो जाएगा तो बनेगा हे अनडवन। अर्थात व्यंजनाच्चय सूत्र से सी का लोप और संयोगांत से लोपा से सा का लोप हो, हा का लोप होने पर हे अनडवन ये शब्द बन जाता है। द्विवचन आदि में हे अनडवाहु, हे अनडवाहा।
रेपसोर विसर्जनिया व्यंजन मत्सरम परवर्णम नयेत। अब द्वितीय विभक्ति में आम आदि विभक्तियों के आने पर अनडवाहम अनडवाहौ, सस विभक्ति के आने पर अनडवाहा। तृतीय विभक्ति में अब जब सस आदि विभक्तियां लेकर आते हैं तो उसके लिए एक नया सूत्र हमारे बीच में आ रहा है, क्योंकि सस आदि विभक्तियां अगुट स्वर वाली विभक्तियां हैं और अगुट स्वर और अगुट व्यंजन वाली विभक्तियों के होने पर सूत्र हमारे बीच में अनडुहश्च, अनडुहश्च सूत्र से जो वा है उस वा के स्थान पर उ आदेश होता है, अनड वाह। तो जो अनडवाह शब्द है उस अनडवाह शब्द के वा जो आ सहित है उस पूरे वा के स्थान पर उ आदेश होता है। अब उ आदेश हो जाएगा तो अनड उ हा सस, सस में से बचा है अस, व्यंजन मत्सरम परवर्णम नयेत और रेप सोर विसर्जनिया। जो वा के स्थान पर उ आदेश किया था वो डा में जाके जुड़ जाएगा और सस का जो आ था वो हा में जाके जुड़ जाएगा, तो शब्द बन जाएगा अनडूहा। अब तावे वक्ति में भी यही प्रक्रिया रहेगी, अनडूहा। अब अपने को थोड़ा सा ध्यान रखना है, व्यंजन वाली विभक्तियों के आने पर, व्यंजन वाली विभक्तियों के आने पर भी यही काम करना है और यही काम करने पर अर्थात अनडूहे धन भ्याम। अब अनडूहे धन भ्याम यहां पर अनडूहाश्च, अनडूहश्च सूत्र के माध्यम से जो वा है उस वा के स्थान पर उ आदेश हो जाएगा और उ आदेश होने के बाद जो हा है उस हा के स्थान पर दा आदेश हो जाएगा। पूर्व में विध्वंस शब्द जब हमारे बीच में आया था उस विद्वान शब्द में रहने वाले सा के स्थान पर दा आदेश किया गया था। उसी सूत्र में अनडवन अनडवाह शब्द का भी उल्लेख है, अर्थात अनडवाह शब्द के हा के स्थान पर दा आदेश होता है। तो दा आदेश हो जाने पर शब्द बन जाएगा अनडुदभ्याम। अनडुदभ्याम। अनडुदभ्याम के बाद में गे विभक्ति के आने पर अनुसंग अनुबंध लोप ए बचेगा अनडुहश्च, और अनडुहश्च शब्द से वाक्य स्थान पर उ आदेश होकर अनडुहा अनडुहे। जो हा के स्थान पर भ्याम विभक्ति में दा आदेश करना है वह सूत्र है ब्राह्म व्यंजनादिश बन डुन नहीं बंसी नाम चा। ब्राह्म व्यंजनादिश बन डुन नहीं वंशी नाम च सूत्र के माध्यम से अनडवन शब्द अहिवन शब्द के अंत को दा आदेश होता है और बंसु प्रत्यांत। तो यहाँ पर अनडवन शब्द के हा को दा आदेश हो जाएगा तो और वा के स्थान पर उ आदेश हो जाएगा तो अनडुदभ्याम अनडुदभी अनडुदभ्याम अनडुदभ्यः। चतुर्थी में गे वाली विभक्तियों के आने पर अनडू हे अनडुदभ्याम अनडुदभ्याः अनडुहा अनडुदभ्याम अनडुदभ्यः। फिर अनडुहा अनडुहो अनडुहाम। सप्तमी में अनडुही अनडुहो और शुभ विभक्ति के आने पर ब्राह्म व्यंजनादिश वन डुन नहीं वंशी नाम च सूत्र के माध्यम से हा के स्थान पर दा आदेश हो जाएगा और दा आदेश होने पर शब्द बन जाएगा। फिर उसके बाद में अघोषे प्रथमा, अघोषे प्रथमा से दा के स्थान पर ता आदेश करने पर अन्य डुत सु प्रयोग सिद्ध होता है।
इत्यादि हकारांतः, ये हकारांत शब्दों का प्रकरण पूर्ण हो जाता है। अब हमको थोड़ा सा विचार ये करना है कि जो सूत्र 335 नंबर का हमारे बीच में है, संबुद्धा भुवयोर ह्रस्वाहा, इसमें चतुर शब्द को ह्रस्व करने की बात आई है और चतुर शब्द को ह्रस्व करने की बात आई है तो शब्द हमारे बीच में रखा है प्रिय चत्वार। चत्वार शब्द में प्रिय और जोड़ दिया है। अब हमको विचार ये करना है यहाँ पर कि जब ये सूत्र ह्रस्व करने की बात कहता है और चत्वार शब्द बहुवचनांत है, उसके प्रयोग एक वचन में चलते नहीं है, और संबुद्धि जो शब्द है वो प्रथमा विभक्ति की एक वचन है। अब यहाँ पर विचार ये करना है कि अकेला चत्वार शब्द को तो एक वचन में संबुद्धि में प्रयोग होना ही नहीं है, फिर संबुद्धा भुवयोर ह्रस्वा सूत्र से ह्रस्व कैसे संभव है? तो कहते हैं चत्वार शब्द मुख्य ना होते हुए समास पद में प्रिय चत्वार का मतलब है कि चार जिनको पसंद है ऐसा पुरुष। तो चार जिनको पसंद है यानी कि चार महापुरुष की पूजा अर्चना जो करता है वो प्रिय चत्वार। तो यह प्रिय चत्वार शब्द एक व्यक्तिवाची है, न कि चत्वार शब्द। और चत्वार शब्द संबुद्धि में रहेगा, एक वचन में चलेगा, प्रिय चत्वार, तभी संबुद्धि मिलेगी उसको, तभी उसको ह्रस्व आदेश होगा, अन्यथा वह शब्द बहुवचनांत है और बहुवचनांत में कभी एक वचन में ह्रस्व होने वाला नहीं है। तो ये अपने को थोड़ा सा विवेक लगा के काम करना है। और दूसरी चीज ये ध्यान रखना है कि मूल में शब्द चत्वार है और चत्वार शब्द में रहते हुए अगुट स्वर वाली विभक्ति और अगुट व्यंजन वाली विभक्तियों के आने पर जो कार्य हम करते चले आए हैं, यानी कि वाक्य स्थान पर उ आदेश करते हैं, वह भी हम आदेश करेंगे। और जो प्रक्रिया इसकी है चत्वार शब्द की, वो पूरी की पूरी अपनाएंगे जहां वा को उ आदेश करना है वहां उ आदेश करेंगे, और जहां चत्वार शब्द से नु का आगम करना है वहां नु का आगम भी करेंगे। परंतु संबुद्धि के रहने पर इसको जो ह्रस्व किया जा रहा है वो चत्वार शब्द किसी के साथ होने पर ही ह्रस्व संभव है। अकेला स्वतंत्र रूप से चत्वार शब्द को ह्रस्व नहीं किया जा सकता है। ये आपको विशेष ध्यान रखना है। अन्यथा इस प्रिय चत्वार शब्द को पढ़ाने वाले बड़े-बड़े शिक्षक जो प्रोफेसर हैं, जिन्होंने JAIN VYAKRAN कातन्त्र रूपमाला का अध्ययन नहीं किया है, वे भी इसकी गहराई को नहीं समझ पाते हैं और अपने हिसाब से फिर पढ़ाने की कोशिश करते हैं, समझाने की कोशिश करते हैं, और सामने वाला पाठक उनकी भाषा को समझ नहीं पाता है। नहीं समझने का कारण यही है कि उन्होंने JAIN VYAKRAN कातन्त्र रूपमाला को समझा नहीं। तो प्रिय बंधुओं, ये चत्वार शब्द जो इसमें आया है संबुद्धा वो और ह्रस्वाहा, यानी चतुर शब्द के लिए और अनडुह शब्द के लिए, अनडवान शब्द के लिए, इन दोनों शब्दों के लिए जो ह्रस्व की चर्चा की जा रही है, तो अनडवाह शब्द में तो सातों विभक्तियों में रूप चलना है, एक वचन द्विवचन तीनों में चलना है। इसलिए यहाँ पर प्रथम पुरुष की एक वचन की विभक्ति में संबुद्धि संज्ञा होती है, तो अनडवाह शब्द में तो संबुद्धि संभव है, परंतु स्वतंत्र रूप से चत्वार शब्द में संबुद्धि संभव नहीं है, क्योंकि वे बहुवचनांत शब्द है और बहुवचनांत होने पर जस, सस, भिस, भ्यास, भ्यस, भ्यस, आम और सुप ये विभक्तियां आएंगी और संबुद्धि की संज्ञा, संबोधन में संबुद्धि संज्ञा केवल प्रथमा विभक्ति के एक वचन सी विभक्ति की होती है, ऐसा जानना चाहिए। तो यहाँ पर जो प्रिय चत्वार शब्द हमारे बीच में है वह रकारांत व्यक्तिवाची है। चार जिसको अच्छे लगते हैं, चार कौन अच्छे लगते हैं? चार भगवान अच्छे लगते हैं, चार मकान अच्छे लगते हैं, चार बच्चे अच्छे लगते हैं। तो जो भी आप अर्थ लगाना चाहें वो अर्थ लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर चत्वार का मतलब चार नहीं, चार वस्तुएं जिसको अच्छी हैं उसको बोलते हैं प्रिय चत्वार। तो प्रिय चत्वार के पूर्व रूप चलाते हैं। शी विभक्ति के लाने पर व्यंजनाच्य सूत्र से सी का लोप, और यहाँ पर रहने वाला जो चत्वार का रा है उसको रेप शोर विसर्जन यहाँ से विसर्ग आदेश, तो प्रिय चत्वा। फिर अविभक्ति के आने पर व्यंजन मत्सरम परवर्णम नयेत प्रिय चत्वारौ, जस विभक्ति में प्रिय चत्वाराः।
अब संबोधन लाएंगे, संबुद्धि लाएंगे, तब इसको ह्रस्व करने की बात है। तो यहाँ पर प्रिय चत्वार जो शब्द है उसको ह्रस्व करके हे और व्यंजनाक्षय से सी का लोप और रेप शोर विसर्जनिया से चत्वार में जो रा है उसको हे रेप आदेश विसर्जन आदेश किया जाएगा और वहां में रहने वाला जो आ है उसको ह्रस्व, तो हे प्रिय चत्वाहा, ये प्रयोग सिद्ध होता है। शेष प्रयोग सहज है। हे प्रिय चत्वारौ, हे प्रिय चत्वाराः, हे प्रिय चत्वारम, हे प्रिय चत्वारौ। अब यहां पर फिर ध्यान रखना है अपने को, सस विभक्ति के आने पर या भ्याम विभक्ति के आने पर जो शब्दों की प्रक्रिया हमने पढ़ी है पूर्व में कि जो शब्द हमारे बीच में है, चतुर शब्द हमारे बीच में है, उस चतुर शब्द के रहने पर सूत्र हमारे बीच में आता था चतुरो वा शब्द से उत्तम, चतुरो वा शब्द से उत्तम, अर्थात चत्वार शब्द को अगुट स्वर और व्यंजन वाले विभक्तियों के होने पर वा के स्थान पर उ आदेश होता है, तो शब्द बन जाएगा प्रिय चतुराहा, प्रिय चतुराहा, प्रिय चतुरा। फिर भ्याम विभक्ति में भी हो जाएगा तो प्रिय चतुर्भ्याम, प्रिय चतुर्भी, प्रिय चत्वा, प्रिय चतुरे, प्रिय चतुर्भ्याम, प्रिय चतुर्भ्या, प्रिय चतुराः, प्रिय चतुर्भ्याम, प्रिय चतुर्भ्या, प्रिय चतुर चतुराः, प्रिय चतुरो, प्रिय चतुर। अब यहां पर ध्यान रखना है, नुम का आगम करना है। आमी चतुराहा, आमी चतुरा सूत्र से नुम का आगम करेंगे और नुम के आगम करने के बाद में यहाँ पर बन जाएगा प्रिय चतुर्णाम। रेप रश्री वर्णेभ्यो नमन्त्या स्वर हेव कवर्ग पवर्गांतरोपि सूत्र के माध्यम से यहाँ पर नाकोणा आदेश होकर शब्द बनेगा प्रिय चतुर्णाम। और सुप विभक्ति के आने पर राह सुपी सूत्र के माध्यम से जो रा है उस रा को विसर्ग का निषेध हो जाएगा तो बनेगा प्रिय चतुर्सु। इस प्रकार से संबुद्धा ह्रस्वा में जो चतुर शब्द को ह्रस्व करने की चर्चा है उसके व्यापक।
हमको करना है। चर्चा अगले सत्र में। इस प्रकार से यहाँ पर व्यंजनांत पुल्लिंग शब्द का प्रकरण आज पूर्ण हुआ है। शेष चर्चाएं अगले सत्र में। तब तक के लिए जय जिनेंद्र, वंदना, सबको यथायोग अभिवादन।